So hello and welcome to tech bomber. मेरा नाम है श्रेयस और आज हम बात करने वाले हैं Apple MacBook Air 13 के बारे में, जो कि 2024 का बिल्ड है और इस फ़ोन के अंदर में क्या क्या देखने को मिलेगा और इसके अंदर क्या क्या स्पेसिफिकेशंस हैं और सब कुछ इसके बारे में, क्या ये वैल्यू फॉर मनी है। ऑब्वियसली वैल्यू फॉर मनी होगा क्योंकि एप्पल का एप्पल का एप्पल ने मैन्युफैक्चर किया है इसे। बट क्या क्या इसके अंदर टोटल स्पेक्स है, क्या कलर वेरिएंट्स है, क्या प्राइसिंग है, सब कुछ देखेंगे जो कि अवेलेबल है अमेजोन डॉट इन पे। तो सो लेट्स गेट स्टार्टेड. आपको यहाँ पर एक एंड इन थ्री मतलब दिख रहा होगा थ्री आवर्स में। सो बेसिकली आज का जो दिन है वो दिवाली के एक दिन पहले का दिन है। सो, या आज सेल चालू है, ठीक है, अमेजोन पे बिग बिलियन डेज की, सॉरी अमेजोन की दिवाली सेल चालू है। सो दैट्स वाई अभी जो है ना ये यहाँ पे टाइमर लग रहा है, प्राइसेस में वेरी है, ठीक है। सो प्राइसेस है ना वेरी हो सकते हैं, अगर आप अगर ये वीडियो अगर बाद में कभी भी देखेंगे तो शायद से आपको प्राइस अलग दिखेंगे। सो दिस इस वीडियो का भी हम स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप जो नाम है Apple 2024 MacBook Air 13 laptop with M3 chip, इसके अंदर में M3 chip देखने को मिलती है। Basically there are three types of chips like M1, M2 और M3। ओके, सो तीनों के अंदर परफॉर्मेंस का थोड़ा मतलब थोड़ा नहीं, परफॉर्मेंस में बहुत सारे वेरिएशन है। एम वन थोड़ा कम प्राइस में आता है विद थोड़ी लो परफॉर्मेंस, एम टू उससे ज़्यादा परफॉर्मेंस और एम थ्री उससे भी ज़्यादा परफॉर्मेंस देता है, ठीक है। इसकी जो डिस्प्ले साइज़ है वो है thirty four point forty six centimetre, यानी कि 13.6 इंच का इसकी डिस्प्ले, Liquid Retina display हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद जो इसके अंदर हमें जो रैम है वो मिल गया हमें एट जी बी की यूनिफाइड मेमोरी रैम हमें इसके अंदर देखने को मिल रही है। उसके बाद फिर हमें टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी स्टोरेज देखने को मिल रही है। बैकलाइट कीबोर्ड है, वन ज़ीरो एट ज़ीरो पिक्सल्स का हमें face time H D camera देखने को मिलता है और उसके बाद टच आई डी मिडनाइट। आगे क्या है इसके अंदर हम देखते हैं, इसके अंदर हमें चार कलर ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि फर्स्ट है मिडनाइट, सेकंड है सिल्वर, थर्ड है ग्रे और फोर्थ है हमारा स्टारलाइट। ओके, इसकी जो प्राइस हमें अभी जो दिखाई जा रही है वो है one lakh twenty two thousand nine hundred ninety, जो कि आगे जाके मैंने आपको पहले ही बताया कि वेरी हो सकती है करके। अगर हम इसके स्पेसिफिकेशन जो यहाँ पे दिए गए उसको देखेंगे तो first of all brand name Apple obviously, उसके बाद जो है कलर जो है वो straight light unknown, C P U model जो अननोन बोल रहे हैं, ठीक है। रैम जो इसकी एट जी बी की रैम है। देखते भी आगे क्या है, सुपर चार्ज बाय एम थ्री, जिसके अंदर M3Chip है, पोर्टेबल डिज़ाइन है, लाइट वेट है, just over one centimetre thin, एक सेंटीमीटर थिन आपको ये laptop देखने को मिलता है। So you can take MacBook Air anywhere to go, आप इसको कहीं भी लेके जा सकते हैं अपने हिसाब से।
बहुत अफोर्डेबल, बहुत मतलब अफोर्डेबल ही हो सकते हैं, बहुत कम, आ, कैसे, क्या, क्या कह सकते हैं हम इसको, आ, बहुत हैंडी है। Okay, so second is like get more done faster. The powerful 8-core CPU and up to 10-core GPU of the Apple M3 chip keeps thing running smoothly. इसके अंदर हमें 8 कोर का CPU मिलता है और 10 कोर का GPU मिलता है। ओके, देन, uh, उसके बाद हमें मिलता है इसके 18 आवर की बैटरी लाइफ अप टू, ठीक है, amazing all day battery life, so you can leave the power adapter at home. A brilliant display. इसका बेसिकली ना ये laptop के बारे में अगर हम देखें तो सब, सब चीज़ों को मैं अगर एक साइड में रखूँगा, लेकिन जो डिस्प्ले हमें इसके अंदर देखने को मिलता है वो काफ़ी प्रीमियम डिस्प्ले होता है। उसकी क्लैरिटी, उसके पिक्चर, उसके कलर्स बहुत ही अच्छे होते हैं। अगर आप एक वीडियो एडिटर हो या आपको कंटेंट कंजम्पशन का बहुत शौक है या आपको मतलब अच्छे अच्छे, आ, आप मतलब आप ज़्यादातर यूट्यूब पे रहते हो या फिर आप नेटफ्लिक्स को देखते हो तो आप, मुझे लगता है तो डिस्प्ले के मामले में तो ये laptop बहुत तगड़ा है, तो आपको काफ़ी बढ़िया और काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिल सकता है इसके अंदर। Then look sharp, sound great, everything looks and sound amazing with 1080, मतलब वन टेन एटी पिक्सल्स का जो face time H D camera इसके अंदर में देखने को मिलता है। और 3 mics and 4 speaker with special audio, spatial audio के साथ हमें इसके अंदर 3 माइक और 4 स्पीकर हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। Apps fly with Apple Silicon, all your favorite from Microsoft 365, Adobe Creative Cloud, run lightly, lightning fast in macOS. हाँ, आपको इसके अंदर जो है हर एक सॉफ्टवेयर जो आपको पसंद है वो आप इसके अंदर अच्छी तरीके से लगा सकते हो। हाँ, इस तो अभी इसके बाकी इसके अंदर क्या देखते हैं। सो ये जो इसके साइजेस है दो, ठीक है, और उसके बाद हम देखते हैं क्या है। तो MacBook Air sales through work and ये कुछ काम का नहीं। हाँ देखो इधर दिखाया गया है टू परफेक्ट साइज डिस्प्ले, यहाँ पे 13.6 इंच का एक आता है और 15.3 इंच का भी एक आता है, ठीक है। All day battery life 18 hours हमने इसके पहले देखा था। आ, क्या बोलते गेट मोर, हाँ सो एम टू से ज़्यादा फास्टर है और MacBook with Air M, M one से भी ज़्यादा फास्टर है, ऑब्वियसली दोनों से फास्टर ही रहेगा ना। सो ये कुछ इसके और specifications. Support for one external display, इसके अंदर एक एक्सटर्नल डिस्प्ले का सपोर्ट है। सपोर्ट्स फॉर वाईफाई 6 का सपोर्ट इसके अंदर, support for up to two external display, two external display का भी इसके अंदर AppleM3Chip के अंदर हमें हम दो डिस्प्ले को अटैच कर पाएंगे। और इसके अंदर जो मैं देखो यहाँ पे क्या बताएगा कि हम इसको बस एक ही इससे अटैच कर सकते हैं। <coughs> लेकिन इसके अंदर हम जो है वो अटैच कर सकते हैं, हम दो मॉनिटर्स को अटैच कर सकते हैं। इसके अंदर लिक्विड Liquid Retina display हमें देखने को मिलता है। आ, उसके बाद अगर हम देखेंगे क्या क्या स्पेसिफिकेशन और दिए, सो थर्टीन एक्स फास्टर परफॉर्मेंस है एम टू से, ओके, और इंटेल ट्वेंटी ट्वेंटी से, ठीक है। उसके बाद है up to six more hour battery life, up to eighteen hours total, मतलब सिक्स सिक्स पर सिक्स आवर से ज़्यादा आपको battery life देखने को मिलती है। और कैमरा भी ट्वाइस रेजोल्यूशन, डबल का आपको रेजोल्यूशन भी इसके अंदर देखने को मिलता है। अगर आप इसको MacBook Air से कंपेयर करो तो वन पॉइंट सिक्स एक्स ज़्यादा फास्टर है। और ब्राइटर मोर स्पेशियस डिस्प्ले, बड़ी डिस्प्ले आपको इसके अंदर देखने को मिलती है। और कैमरा भी वैसे ही डबल रेजोल्यूशन का आपको देखने को यहाँ पर मिलता है। सो, नया क्या है इस ईजी टू लर्न है, आप इसको जल्दी से सीख पाओगे, सुपर फास्ट है। इस ऑब्वियसली मैक एप्पल के प्रोडक्ट्स यार बहुत अच्छे होते हैं, सो उसके अंदर आपको एक मतलब प्रीमियम फील आपको देखने को वैसे भी मिलता ही है। और काफ़ी सुपर फास्ट इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। Built to last, metal body built है, सो ऑब्वियसली आपको इसके अंदर अच्छी बिल्ड देखने को मिलेंगी। सो ये कुछ कंपैरिजन चार्ट है, अगर आपको ये देखना हो तो आप इसको देख सकते हो, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। फिर उसके बाद अगर हम देखेंगे तो जैसे इसके पूरे स्पेसिफिकेशंस दिए गए हैं, यहाँ पे सिस्टम कौन सी है, एप्पल का एम वन चिप जो हमने पहले ऊपर पढ़ा वही है। आ, इसके स्टोरेज का अगर हम देखें टू फिफ्टी सिक्स और फिफ देखो टू फिफ्टी सिक्स और पाँच सौ बारह जी बी का आपको एस एस डी इसके अंदर वेरिएंट दो मिलेंगे, ठीक है। थंडरबोल्ट के आपको बस दो ही पोर्ट मिलेंगे इसके अंदर। वेट आपका होगा one point two four K Gs, okay. और टेक्निकल डिटेल्स यहाँ पे आपको सब कुछ दी गई है, जैसे ग्राफिक्स कार्ड कौन सा सपोर्ट करता है, एप्पल 8-core GPU इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। प्रोसेसर की बात करें तो वही आपका अपना एम थ्री प्रोसेसर है। और इसके अंदर आपको मिलता है न्यूरल इंजन जो कि one one hundred G B per second memory bandwidth आपको प्रोवाइड करता है। चार्जिंग अगर बात करें तो thirty watt U S B C power adapter आपको इसके अंदर आ, मिलता है। और और अगर हम देखेंगे इसके अंदर क्या क्या है तो जैसे थर्टीन इंच का इस डिस्प्ले है, ठीक है। इन द बॉक्स आपको क्या क्या, क्या इन द बॉक्स आपको क्या मिलेगा देखो, तो बॉक्स के अंदर आपको एक थर्टीन इंच का MacBook Air with M three chip, ठीक है। उसके बाद फिर U S B C to Mag से थ्री केबल दो एम एम का, मतलब सी टू सी। उसके बाद फिर thirty five watt dual U S B port compact power adapter, आपको थर्टी फाइव वाट का dual U S B C port वाला कॉम्पैक्ट अडेप्टर आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद इसके कुछ फ़ोटोज़ है जो कि कस्टमर्स ने लिए हैं, काफ़ी प्रीमियम यार, काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी अच्छा laptop है यार, ठीक है। एक मिनट, वेट मिनट, अगर हम इसके कुछ कमेंट्स, मतलब लोगों ने जो कमेंट्स किए वो देखेंगे। This is a great laptop for anyone who want to do their everyday work without any issue. It is just it just works. It very lightweight so you can carry it anywhere. MacBook is also great pair for those who already owns a iPhone. I have bought 16 GB RAM and 512 GB storage option to make it future proof. Display is great, getting battery backup up to more than 12 hours. इसके अंदर जेन्युइन रिव्यू दिया गया है कि इसकी आपको 12 आवर्स ज़्यादा आपको इसके अंदर बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। और दो तीन इसके अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट्स हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। और यही है हमारा पूरा एप्पल का MacBook Air 13। हाँ, एप्पल का MacBook Air 13 काफ़ी अच्छा laptop है। अगर आपको ये laptop ख़रीदना होगा तो आप इसको अमेज़ोन से बाय कर सकते हो, आप इसको रिलायंस डिजिटल से भी बाय कर सकते हो। और मतलब बेसिकली ये अगर laptop आप लोगे तो आपको 5 6 7 साल तक तो आपको, मेरे को नहीं लगता कि किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसका सॉफ्टवेयर इसका जो सॉफ्टवेयर अपडेट है वो काफ़ी अच्छा है। इसका जो, जो क्या कह सकते हैं हम, इसकी बॉडी वो मेटल बिल्ड बॉडी है जो कि बड़ी लॉन्ग लास्टिंग होती है। आप अगर इसको कंपेयर करोगे अदर अपने विंडोज़ laptop के साथ, तो मेजरली विंडोज़ laptop के अंदर हमें देखने को मिलता है प्लास्टिक और fibre. So it is a better deal और better, better option for if you thinking about buying a MacBook. अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए ऐसे ही, ताकि हम आगे और वीडियो बना सकें। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।